और मित्रों, इस वक्त की बहुत ही बड़ी खबर पुरानी पेंशन को लेकर आ रही है। जी हाँ दोस्तों, केंद्रीय अर्धसैनिक बलों के लाखों जवानों का OPS का सपना टूटा, केंद्र ने सुप्रीम कोर्ट से लिया स्थगन आदेश। जी हाँ दोस्तों, जैसा सभी लोग सोच रहे थे आखिरकार वही हुआ। केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में जाकर इसके ऊपर स्टे ले लिया है। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही बड़ी खबर आ चुकी है कि केंद्रीय अर्धसैनिक बलों में पुरानी पेंशन लागू करने को लेकर दिल्ली हाईकोर्ट ने ग्यारह जनवरी को दिए अपने फैसले में कहा था कि सीएपीएफ में आठ सप्ताह के भीतर पुरानी पेंशन लागू कर दी जाए। जी हाँ दोस्तों, केंद्रीय अर्धसैनिक बलों के लाखों जवानों का पुरानी पेंशन मिलने का सपना चकनाचूर हो गया है। इस साल 11 जनवरी को सीएपीएफ में पुरानी पेंशन व्यवस्था लागू करने को लेकर दिल्ली हाईकोर्ट ने जो बड़ा फैसला दिया था, उस पर केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट से फरवरी 2024 तक का स्टे ऑर्डर ले लिया है। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस संजीव खन्ना और जस्टिस बेला त्रिवेदी की पीठ ने यह स्टे ऑर्डर दिया है। केंद्र सरकार की तरफ से solicitor general Tushar Mehta supreme court में पेश हुए थे। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दूं कि इसके पहले दिल्ली हाईकोर्ट ने अपने फैसले में कहा था कि केंद्रीय अर्धसैनिक बल भारत संघ के सशस्त्र बल है। दिल्ली हाईकोर्ट ने केंद्रीय अर्धसैनिक बलों में एनपीएस को स्ट्राइक डाउन करने की बात कही थी और OPS बहाल करने की बात कही थी। जी हाँ दोस्तों, इन बलों में चाहे कोई आज भर्ती हुआ हो, पहले कभी भर्ती हुआ हो या आने वाले समय में भर्ती होगा, सभी जवान और अधिकारी पुरानी पेंशन के दायरे में होंगे। ऐसे में दोस्तों, दिल्ली हाईकोर्ट ने 11 जनवरी को यह फैसला सुनाया था और, और केंद्र सरकार को आठ हफ्ते का समय दिया था, लेकिन दोस्तों केंद्र सरकार ने आठ सप्ताह के भीतर कोई फैसला नहीं सुनाया और 12 सप्ताह का समय मांग लिया। अब दोस्तों केंद्र सरकार जो है सुप्रीम कोर्ट में गई थी और सुप्रीम कोर्ट में जाकर फरवरी 2024 तक का स्टे ऑर्डर लेके आई है। और इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि कर्मचारी अगर 1 जनवरी 2004 के बाद भर्ती हुए हैं उनके ऊपर nps लागू है, लेकिन अगर उनकी मृत्यु होती है या इनवैलिड होते हैं या दिव्यांग होते हैं तो, तो ऐसे कंडीशन में उनके ऊपर OPS लागू की जाएगी।